Hi traders, this is Gurpreet Singh and once again welcome back to our channel. So आप लोग के साथ एक मैं अपना प्राइस एक्शन सेटअप या फिर आप बोल सकते हैं प्राइस एक्शन साइकोलॉजी शेयर करने वाला हूँ। आप देखिए हमारे पास मार्केट में 20 ट्रेडिंग सेशन होते हैं, 20 में से 7 से 8 दिन आपको ये साइकोलॉजी प्लस ये सेटअप देखने को मिलेगा। सो ये जो चीज़ है इसके ऊपर डिटेल में बात करने वाले कि आप मार्केट में अगर मॉर्निंग ट्रेड करना चाहते हैं, जैसे आप 9:30 से लेकर 10 बजे के बीच बीच में ट्रेड करना चाहते हैं, तो, तो आप उस टाइम किस साइकोलॉजी के ऊपर काम करेंगे, किस प्राइस एक्शन स्ट्रेटजी के ऊपर काम करेंगे, मैं आप उस चीज़ के ऊपर चर्चा करने वाला हूँ। सो सबसे पहले आपको मेरे कुछ लेवल्स आपको दिख रहे होंगे। यहाँ पे मैंने सीपीआर के लेवल को बंद कर रखा है। माने कि अगर मैं अगर अपने इंडिकेटर में जाता हूँ, आप इस चीज़ को पहले समझने की कोशिश करिए। अगर मैं अपने इंडिकेटर में जाता हूँ CPR by guru, सो यहाँ पे एक है शॉर्ट डेली सीपीआर, तो मैं अगर इसको ऑन कर देता हूँ तो ये हमारे पास कंप्लीट सीपीआर होगा, यानी कि CPR plus R one R two हमारे पास लेवल। लेकिन हमें इसमें सीपीआर की ज़रूरत नहीं, हम लोग बेसिकली इसको एक बार बंद कर रहे हैं और आप थोड़े जो लेवल्स की मैं बात करने वाला हूँ उस लेवल्स के ऊपर ध्यान दीजिएगा। सो बेसिकली ये जो ग्रीन कलर का लाइन है, basically this is our R one, इसके ऊपर are to, फिर आर थ्री, आर फोर, ऐसे सेम एज it is. ये जो आप ऑरेंज कलर का लाइन देख रहे हैं, this is our previous day high, ठीक है। और अगर मैं इन इस दोनों लाइन को कंबाइन कर दूँ तो ये हमारा जोन बन गया previous day high plus R one का जोन, ठीक है, previous day and R one zone बन गया, इसलिए ये बीच में हाईलाइटेड है। Then आप उसके नीचे एक कलर ब्लैक कलर का लाइन देख रहे हो, basically this is our previous day close line. Then आप एक पिंक कलर का लाइन देख रहे हो, basically this is our previous day V WAP close, ठीक है, प्रीवियस डे पी वी वैप लिख दिया मैंने, आप इसको समझ लीजिए कि प्रीवियस डे वी वैप का closing. Then again red colour का line, this is your S one and नीचे फिर एस टू, एस थ्री, ऐसे लेवल्स आपको देखेंगे। ये हमारा प्रीवियस डे लो का ऑरेंज कलर का लाइन है। अगर सेम एज it is इस जोन को भी मैं कंबाइनली बात करूँ तो ये हमारा बन जाएगा P D L plus S one zone. Okay जी। सो अभी मैं आप लोगों के साथ जो साइकोलॉजी शेयर करना है इसको बड़े ध्यानपूर्वक समझिएगा। देखिए वैसे तो बहुत सारे तरीके के सेटअप है, मैं मॉर्निंग सेटअप की बात करूँ उसमें से एक सेटअप मैंने लिया है हमारा previous day high and R one zone. इसकी कुछ साइकोलॉजीज है, मतलब कि मान के चलिए सपोज करिए ये मेरा एक लाइन है और एक ये मेरा लाइन है। आप इसको समझ लीजिए कि ये हमारा आर वन का लाइन है, इसको आप समझ लीजिए कि हमारा ये प्रीवियस डे हाई का लेवल है। अभी इस चीज़ में समझिए क्या होता है कि मार्केट में तीन तरीके के सिनेरियो हम लोग देख सकते हैं। जैसे मान के चलिए 20 दिन मार्केट चलता है, हमारे पास 20 ट्रेडिंग सेशन होते हैं एक महीने में। सो 20 में से आप मान के चलिए 5 दिन या फिर 6 दिन या फिर ऐसा हो सकता है कि 5 6, मतलब कि हफ्ते में आपको 5 दिन भी ये चीज़ सिनेरियो देखने को मिल सकती है, 6 दिन भी मिल सकती है, हो सकता है 8 दिन भी मिल सकती है। क्या होता है कि पहली कंडीशन क्या कि मार्केट इन दोनों लेवल्स के बीच में खुलता है। पहला कंडीशन ओपनिंग कैंडल यानी कि 9:15 का जो फर्स्ट कैंडल होता है आपका, वो अक्सर ऐसा सिनेरियो देखा गया कि वो आर वन और P D N, P D H के बीच में खुलता है। दूसरा सिनेरियो ये होता है कि हमारा मार्केट प्रीवियस डे हाई और आर वन के जोन के नीचे खुलता है। या फिर तीसरा सिनेरियो ये होता है कि हमारा candle previous day high plus R one के जोन के ऊपर खुलता है। तो ये टोटल तीन तरीके के सिनेरियो हैं। किसी दिन आपको क्या सिनेरियो, किसी दिन आपका मार्केट प्रीवियस डे हाई और आर वन के बीच में खुलेगा, किसी दिन मार्केट आपका प्रीवियस डे आर वन के नीचे खुलेगा, किसी दिन मार्केट आपका प्रीवियस डे हाई और आर वन के ऊपर खुलेगा। ठीक है, तो हम इस सिनेरियो में जो मॉर्निंग ट्रेड होगा उसके अंदर हमारी क्या साइकोलॉजी रहेगी, उसके अंदर हमें कैसे काम करना है, वो चीज़ मैं आप लोगों को इस वीडियो में समझाने वाला हूँ डिटेल में। और ये अक्सर सौ में से नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन परसेंट काम करेंगे। मैं आपको गारंटेड ये चीज़ें लिख के भी दे सकता हूँ और आप चाहे तो उसको बैक टेस्ट भी कर सकते हैं। सो चलिए, अभी साइकोलॉजी क्या है देखिए। अक्सर मैंने जो देखा है, जैसे मार्केट गैप अप हो गया, जैसे ये लगभग आप इसको समझ के चलिए कि लगभग हमारा दो सौ पॉइंट का गैप अप हो गया। ठीक है, हमारा मार्केट कहाँ पे खुल रहा है, यहाँ पे खुल रहा है पूरे जोन के ऊपर, यानी कि हमारा मार्केट खुल रहा है previous day high plus R one zone. Okay, अभी इस सिचुएशन में हम दो तरीके के ट्रेड कर सकते हैं। दो तरीके के ट्रेड कैसे, मतलब कि एक तो हम लोग क्या कर सकते हैं, लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, एक हम लोग शॉर्ट ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है जी, अभी हम देखते हैं कि लॉन्ग ट्रेड कब इनिशिएट करना है, शॉर्ट ट्रेड कब इनिशिएट। जैसे मान चलिए आपने देखा कि मार्केट ऑलरेडी गैप अप हुआ, तो इसमें देखिए दो तरीके की साइकोलॉजी है। एक तो प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकती है कि मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ जाए और मार्केट थोड़ा नीचे आ जाए। सो दूसरा सिनेरियो ये कि हाँ कहीं ना कहीं बाइंग आ जाए, मार्केट फिर और ऊपर चला जाए। तो हम दोनों सिनेरियो में कैसे, जैसे यहाँ पे मान के चलिए मैंने ओपनिंग पे जैसे हाई निकला तो मैंने एक लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट किया, लेकिन आप यहाँ पे ध्यान से देखिए क्योंकि market already 200 point gap up है, कि आप लोगों को लॉन्ग जाना चाहिए? आप लोग अपने आप से सवाल पूछिए कि अगर मार्केट मान के चलो 200 पॉइंट ऊपर खुला है, मान के चलिए आप लॉन्ग चले भी गए, सपोज करते कि हम लोग आप लोग लॉन्ग पहले कैंडल में आपने बाई कर लिया, कॉल बाई कर लिया, लेकिन आप लोग यहाँ पे देखिए जब ये कंसोलिडेशन कर रहा है, मतलब दो तीन कैंडल होल्ड कर रहे हैं, तो मतलब यहाँ पे कहीं ना कहीं क्या है, ऊपर सेलर भी एक्टिव है, इस वजह से मार्केट ऊपर नहीं जा पा रहा। अगर बायर्स के अंदर इतना स्ट्रेंथ होती तो ये कैंडल बैक टू बैक बन जाना था, मार्केट ऊपर ले जाते। ठीक है, लेकिन ऐसे सिचुएशन में हम लोग क्या करेंगे, वेट करेंगे। चलिए मान के चलो आपने ले भी लिया, अपने जल्दबाजी में लॉन्ग ट्रेड ले भी लिया, लेकिन आपको इस सिचुएशन में आपका समझ लीजिए कि आपका इस कैंडल में आपका एसएल हो गया। ठीक है जी, लेकिन मैंने जो मोस्ट ऑफ द टाइम देखा है कि 100 में से 85 दिन, 100 में से पिचासी दिन मार्केट क्या करता है, अगर गैप अप खुले और इस जोन के ऊपर खुले तो मार्केट कंसोलिडेशन करके, जैसे ये कुछ कैंडल्स बनी, अब देखिए मैं एक बार मैं चार्ट को पूरा क्लियर करता हूँ फिर आपको समझाता हूँ।
अब देखिए मार्केट ने क्या किया, ऊपर तो जा नहीं पाया, तो कंसोलिडेशन करके जब इसने लो तोड़ा तो आपको यहाँ पे शॉर्ट ट्रेड ढूंढना है, रिवर्सल ट्रेड ढूंढना है, नॉट अ लॉन्ग ट्रेड। क्योंकि पहले कैंडल के बाद जब हाई निकला ना, जब दूसरे कैंडल का हाई नहीं निकला, तो यहाँ से हमें क्लियर होगा कि भाई यहाँ पे मैंने जो लॉन्ग का ट्रेड ले लिया उसमें मेरा एसएल होने के चांसेस पूरे हैं। आप लॉन्ग ले ही नो। मैं तो यही कहूँगा कि आप पहले दो या तीन कैंडल का वेट करिए, अगर बैक टू बैक जैसे मान के चलिए मोमेंटम का कैंडल बना है और उसके बाद फिर एक और मोमेंटम का हाई कैंडल बना और उसके बाद फिर बना, तो आप लॉन्ग जाइए, डेफिनेटली जाइए, नो डाउट। लेकिन जब ऐसा सिनेरियो तो हमें शॉर्ट ही जाना है। जैसे कि हमें पता है कि ऊपर की साइड अगर डेली टाइम फ्रेम पे देखें, हमें पता है कि ऊपर रेजिस्टेंस है, तो ये, ये इस दिन देखिए तो इस हम क्या करेंगे, शॉर्ट ट्रेड ढूंढेंगे। अभी यहाँ पे देखिए इस दिन भी क्या हुआ, मार्केट क्या खुला, जोन के अंदर खुला। तो देखिए ये जोन के अंदर टाइम पास किया मार्केट ने पूरा टाइम, मतलब कि नीचे आर वन सपोर्ट दे रहा था, फिर ऊपर से पी डी एच रेजिस्टेंस दे रहा था। तो जैसे ही देखिए ये ब्रेकआउट हुआ तो आप देखिए उसके सामने आपका टारगेट कितना बड़ा मिला आपको। इस दिन हमारा लॉन्ग ट्रेड मिला हमें, इस दिन आज हमें क्या मिला, शॉर्ट ट्रेड मिला। सिर्फ इसी जोन के ऊपर बात कर रहा हूँ। चलिए अभी आपको किसी और दिन का एग्जांपल दिखाऊं, मैं आपको चार पांच ऐसे एग्जांपल दिखाऊंगा जिससे आपको पूरा ये जो साइकोलॉजी है ना क्लियर हो जाएगा। अभी देखिए इस दिन क्या हुआ, इस दिन क्या किया, रिजेक्शन मिला, ये वही सिनेरियो। अभी यहाँ पे देखिए क्या हुआ, ये कैंडल का बैक टू बैक लो निकला, फॉलोअप कैंडल आया नहीं आया, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, रिवर्सल ट्रेड फाइंड करेंगे। यानी कि यहाँ पे हम लोग ऊपर से रिजेक्शन भले ही हमें मिल गया, लेकिन ये प्रीवियस डे के क्लोज के ऊपर है, प्रीवियस डे वी वैप के ऊपर है, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, रिवर्सल ट्रेड ढूंढेंगे। मैंने आपको क्या कहा कि हमें यहाँ पे दो तरीके के ट्रेड मिलेंगे, एक तो हमें लॉन्ग ट्रेड मिलेगा, एक हमें शॉर्ट ट्रेड मिलेगा। मैं आपको कहूँ कि अगर आप ये चीज़ इस साइकोलॉजी के ऊपर ही समझ के काम करना शुरू करते हैं, डेफिनेटली आप मार्केट में पैसा बना सकते हैं, कुछ मुश्किल नहीं है, ठीक है। सिर्फ हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ previous day high plus R one के जोन के ऊपर की जो साइकोलॉजी, मतलब उसके अंदर प्राइस एक्शन के कितने स्ट्रक्चर बन सकते हैं उसके ऊपर अपन डिस्कशन कर रहे हैं। Then come to this day, इस दिन भी देखिए क्या हुआ, मैंने क्या कहा था, सौ में से पिचासी दिन आपका मार्केट क्या करेगा, रिवर्सल करेगा, ऊपर से रिजेक्शन देगी। यहाँ पे क्या हुआ, आपका एक आपको शॉर्ट ट्रेड मिला। देन यहाँ पे देखिए क्या हुआ, इस जोन के नीचे तोड़ा नहीं तोड़ा ना, तो आप यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड करोगे। बल्कि इस दिन आपको देखिए दो ट्रेड मिले, पहला शॉर्ट ट्रेड मिला, देन लॉन्ग ट्रेड मिला। इस दिन क्या हुआ, आपको पहला ट्रेड यहाँ पे लॉन्ग शॉर्ट मिला, देन यहाँ पे लॉन्ग ट्रेड मिला, दो ट्रेड मिले, ठीक है। देन अगेन आप यहाँ पे साइकोलॉजी समझिए तो क्या हुआ, यहाँ पे कैंडल ऊपर से खाली हो रही है, तो जैसे ये दो तीन कैंडल का लो निकला, आप लोग शॉर्ट करिए ऊपर, आपका टारगेट होगा डे लो, ठीक है। चलिए आपको सिर्फ मैं इसी इसी चीज़ के ऊपर, इस प्रीवियस डे हाई और आर वन के ऊपर आपको और एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ।
प्रीवियस डे हाई, इस दिन मतलब market previous day, look at this day, इस दिन भी क्या हुआ, मार्केट ने क्या किया, इस जो हमारा ये जोन है प्रीवियस डे हाई, और यहाँ पे ये क्या कर रहा है, रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। ये जो प्रीवियस डे हाई है और आर वन का जोन है, इसका काम है हमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करना। मतलब कि किसी दिन हमें सपोर्ट का ट्रेड यानी कि लॉन्ग का ट्रेड मिलेगा अगर सपोर्ट लेगा, तो किसी दिन हमें रेजिस्टेंस का ट्रेड मिलेगा यानी कि शॉर्ट का ट्रेड मिलेगा, जहां से वो रेजिस्टेंस लेगा ऊपर से, अगर कैंडल उसके नीचे एज ए रेजिस्टेंस एक्ट कर रहे हैं वो लेवल, तो हमें शॉर्ट। तो हम यहाँ पे देखिए इस दिन क्या हुआ, शॉर्ट अपॉर्चुनिटी मिला, ठीक है। अगेन चलिए मैं सिर्फ इस लेवल की बात कर रहा हूँ, प्रीवियस डे हाई और आर वन की बात कर रहा हूँ, बाकी मैं किसी दिन नहीं बात कर रहा। सो, अभी कोई और दिन देखते हैं जिस दिन हमें यही सिनेरियो मिला हो। आ, इस दिन लुक एट this, अगर आप इसी सेटअप के ऊपर भी ट्रेड करना शुरू करते हैं डेफिनेटली आप मार्केट में पैसा बना सकते हैं। देखिए यहाँ पे क्या हुआ, पहले रिजेक्शन लिया, लेकिन क्या मार्केट प्रीवियस डे क्लोज के नीचे गया? नहीं गया ना, तो मतलब कि यहाँ पे सपोर्ट है, तो मतलब कि आप यहाँ पे रिवर्सल ट्रेड प्लान कर सकते थे, लॉन्ग ट्रेड। आप यहाँ पे फिर से देखिए ऊपर गया, ऊपर से एक रिवर्सल ट्रेड मिला, आप रिवर्सल लीजिए, ऊपर से शॉर्ट करिए, नीचे से बाई करिए, ठीक है। आपको यहाँ पे दोनों तरीके के, किसी दिन आपको लॉन्ग ट्रेड मिलेगा, किसी दिन आपको शॉर्ट ट्रेड मिलेगा। ये आपको प्राइस एक्शन को समझना है कि मेरे को क्या करना है क्या नहीं करना। मैं आपको सिर्फ समझा रहा हूँ कि मैं इस तरीके से ट्रेड करता हूँ, इस तरीके से मैं इस सेटअप को फॉलो करता हूँ। Look at this day, so यहाँ पे पहले कैंडल का लो निकला, आप मारो शॉर्ट, यहाँ पे आप शॉर्ट करिए, एसएल भी आपका शॉर्ट है, आप एसएल लगाओ यहाँ पे और टारगेट आप देख लीजिए कहाँ तक, जहाँ तक मिलता है आप टारगेट लीजिए, ठीक है। सिर्फ इसी एक सेटअप के ऊपर काम करिए, ठीक है। सो ये कुछ एग्जांपल्स हैं मैंने आपको जो दिखाई हैं। अभी आप लोग इसके ऊपर अपनी साइड देखो, मेरी साइकोलॉजी क्या है, मैं क्या मार्केट में सोचता हूँ, आप उसको नहीं जान सकते कि मैं उस टाइम क्या सोच रहा हूँ। लेकिन मैंने आपको एक सेटअप बता दिया कि ये सेटअप है, इसके ऊपर आप ऐसे ट्रेड कर सकते हैं, ऐसे इसके ऊपर काम कर सकते हैं। अभी आपको अपने अकॉर्डिंगली देखना है कि मेरे लिए क्या साइकोलॉजी काम करती, मेरे लिए क्या चीज़ काम करती, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग ट्रेड बनाइए, उसी के अकॉर्डिंग अपना सेटअप बनाइए। मैंने आपको एक सिंपल प्राइस एक्शन बता दी, उसकी प्राइस एक्शन की साइकोलॉजी बता दी कि ये प्राइस एक्शन ऐसे काम करेगा जब मार्केट प्रीवियस डे हाई और आर वन के जोन के पास खुलेगा या नीचे खुलेगा या ऊपर खुलेगा, तो हम वहाँ पे हम दो तरीके की ट्रेड कर सकते हैं। हमें लॉन्ग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, शॉर्ट अपॉर्चुनिटी भी मिल सकती है, लेकिन हमें मार्केट के स्ट्रक्चर को समझते हुए उसको अंदर हमें लॉन्ग या शॉर्ट ट्रेड प्लान करना है, ठीक है जी। सो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, बाकी धन्यवाद, नमस्कार, शुक्रिया, मिलते अगले वीडियो।